बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल. कैसे आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ Strawberry jam बनाने की रेसिपी, जो कि बनाना बहुत ही आसान है और ये टेस्ट में बहुत ही मज़े की बन जाती है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं इस रेसिपी को। Strawberry jam बनाने के लिए मैंने strawberries ली हैं। ये एक किलो स्ट्रॉबेरी हैं जिसको मैंने वॉश करने के बाद फ्रीज़र कर दिया था ताकि strawberries ख़राब ना हो। अगर हम फ्रिज में रखते हैं strawberries को तो ये काफ़ी जल्दी से ख़राब हो जाती है, तो मैं हमेशा वॉश करने के बाद इसको फ्रीज़र में रख देती हूँ ताकि कोई भी चीज़ बनानी हो तो आप बना सकते हैं इसकी। अब इसमें हम शामिल कर देंगे चीनी। तो डेढ़ कप चीनी का इस्तेमाल कर रही हूँ, जो कि मैंने नॉर्मल जो घर में चाय का कप होता है उसी से नाप के मैंने डाला है। आप मेजरिंग कप का इस्तेमाल भी कर सकते हैं इसमें। तो ये डेढ़ कप चीनी डाल दी है मैंने। इसमें हम नमक शामिल करेंगे आधा चाय का चम्मच तकरीबन, और इसके अलावा हम डालेंगे इसमें टाटरी का पानी। तो आप चाहे लेमन जूस डाल दीजिए, आप चाहे विनेगर डाल दीजिए। तो मैंने एक खाने का चम्मच पानी लिया था, उसके अंदर मैंने थोड़ी सी टाटरी डाल दी थी प्रिजर्वेटिव्स के तौर पे, और मैंने इसमें शामिल कर दिया है। अब चूल्हे की आंच को मैंने खोल दिया है। Strawberry jam को हम मीडियम फ्लेम पे कुक करेंगे। तो बिल्कुल भी आपने इसमें पानी शामिल नहीं करना। चीनी भी पानी रिलीज़ करती है, strawberries भी पानी रिलीज़ करती है, इसमें काफ़ी पानी हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। इसको हम मिक्स कर लेंगे। अब देखें चीनी हमारी थोड़ी सी मेल्ट हो गई है और स्ट्रॉबेरी ने थोड़ा सा पानी रिलीज़ करना शुरू कर दिया है। तो इसको अब हम कवर करके पकाएंगे। तो इसको कर देते हैं कवर, 10 से 12 मिनट के बाद इसको चेक करेंगे। अब तकरीबन 10 से 12 मिनट गुजर चुके हैं और इसकी है ये पोजीशन। इसको फिर दोबारा से ढक देंगे और कवर करके पकाएंगे मज़ीद 10 मिनट के लिए। अब तकरीबन 10 मिनट मज़ीद गुजर चुके हैं Strawberry jam को पकते हुए, और strawberries देखें कितनी सॉफ्ट हो गई हैं हमारी। इसको स्पैचुला की मदद से हम मिक्स कर लेंगे और इसको हल्का हल्का सा मैश भी करते जाएंगे और इसको हम मज़ीद कुक भी कर लेंगे। अब Strawberry jam थोड़ी सी गाढ़ी हो गई है, इसको चेक करने का ये तरीका है। अगर ये डन हो गई है, अगर हम इसको इस तरह से उल्टा करेंगे, नीचे करेंगे, तो ये थोड़ी सी अगर स्लरी हो रही है, मतलब कि ये हमारी रेडी अभी नहीं हुई है, इसमें थोड़ा सा जैम टाइप वाला लुक आ ही नहीं रहा है। इसको मज़ीद हम कुक करेंगे, फिर हम इसे चेक करेंगे। तो तकरीबन इसको 5 से 10 मिनट मैंने मज़ीद कुक कर लिया है। अब इसको फिर दोबारा से हम प्लेट में इस तरह से चेक करेंगे और ये देखें इसमें ये टेक्सचर आ गया है जैम वाला बिल्कुल, और ये नीचे रनी होके स्लरी होके गिर नहीं रहा है। और ये देखें इसकी परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। तो चूल्हे की आंच को हम बंद कर देंगे, अब पकाने की और ज़रूरत नहीं है इसको, ये रेडी हो गई है। अब जैम को हम ठंडा कर लेंगे और स्टेरिलाइज़ की हुई ड्राई बॉटल में निकालेंगे। मैंने इसको स्टेरिलाइज़ करने के बाद अच्छी तरीके से पैड ड्राई कर लिया है।
और अब हम इसमें डाल रहे हैं ठंडी की हुई जैम। और जैम की जो है वो शेल्फ लाइफ थोड़ी सी बढ़ जाती है अगर हम इसको स्टेरिलाइज साफ़ सुथरी बॉटल में डालते हैं। तो आप इसको रख सकते हैं छः महीने के लिए और इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार ये बन जाती है। आप इसको घर में बच्चों को बना के दीजिए, ये बहुत पसंद आती है बच्चों को। तो आज की रेसिपी वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। रेसिपी अच्छी लगी तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो बनाइए इस रेसिपी को और इसका फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिए। तो मिलती हूँ फिर एक और नई रेसिपी के साथ। जब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।